हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर टू भिन्न एवं दशमलव की प्रश्नावली 2.5 से एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, श्यामा ने पाँच किलोग्राम तीन सौ ग्राम सेब और तीन किलोग्राम ढाई सौ ग्राम आम खरीदे। सरला ने चार किलोग्राम आठ सौ ग्राम संतरे और चार किलोग्राम एक सौ पचास ग्राम केले खरीदे। किसने अधिक फल खरीदे? तो इस क्वेश्चन में श्यामा है, उसने सेब और आम खरीदे हैं और सरला ने संतरे और केले खरीदे हैं। तो हमें ये बताना है कि किसने अधिक फल खरीदे हैं, श्यामा ने अधिक फल खरीदे हैं कि सरला ने अधिक फल खरीदे हैं। तो पहले हम ये देखेंगे कि श्यामा ने टोटल कितने फल खरीदे हैं, ठीक है। तो श्यामा ने सेब खरीदे, श्यामा ने कितने सेब खरीदे हैं? पाँच किलोग्राम तीन सौ ग्राम सेब खरीदे हैं। अब देखिए ये किलोग्राम है और ये ग्राम में है, तो हम क्या करेंगे, इनको एक ही इकाई में बदल लेंगे। मैं ग्राम को भी किसमें बदल दूंगी, किलोग्राम में बदल दूंगी। तो देखिए ग्राम को किलोग्राम में बदलना है तो पाँच किलोग्राम तो ऐसे ही रहेगा, फिर जमा तीन सौ ग्राम है, ठीक है। ग्राम को जब भी किलोग्राम में बदलते हैं हम क्या करते हैं, हज़ार से भाग कर देते हैं। तो तीन सौ को हम किससे भाग दे देंगे, हज़ार से, और यहाँ क्या आ जाएगा, फिर किलोग्राम आ जाएगा। अब देखिए पाँच किलोग्राम ऐसे ही रहेगा जमा, देखिए नीचे कितनी जीरो है, तीन जीरो है, तो ऊपर तीन अंकों के बाद दशमलव लगा देंगे हम दाईं तरफ से। तो ये तीन अंक हैं, ठीक है। दशमलव लगाना है दाईं ओर से तीन अंकों के बाद, तो एक दो तीन, तीन अंकों के बाद हमने दशमलव लगा दिया और यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ क्या आ जाएगा, जीरो और ये किलोग्राम। अब इन दोनों को हम जोड़ लेंगे, तो देखिए जब हम इन्हें जोड़ेंगे तो यहाँ तो देखिए पाँच है, ठीक है, और यहाँ तो हम क्या करेंगे, देखिए ये दशमलव में है, ठीक है, ये तो बिना दशमलव के है पाँच। अब देखिए यहाँ दशमलव के बाद कितने अंक हैं, तीन अंक है, तो मैं पाँच के बाद दशमलव लगा के कितने अंकों के लिए जीरो लगा दूंगी, तीन अंकों के लिए जीरो लगा दूंगी, ठीक है। यहाँ तीन अंक थे ना, तो यहाँ मैंने तीन जीरो लिख दिए। अब देखिए दशमलव के नीचे दशमलव, ठीक है, और यहाँ क्या है तीन सौ, तो ये तीन सौ यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ क्या है जीरो, तो ये जीरो इसके नीचे आ जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ देंगे, तो जोड़ लीजिए जीरो जीरो तीन दशमलव पाँच, तो पाँच दशमलव तीन जीरो जीरो किलोग्राम सेब जो है किसने खरीदे हैं, श्यामा ने खरीदे हैं। तो श्यामा ने सेब खरीदे पाँच दशमलव तीन जीरो जीरो किलोग्राम, ठीक है। तो सेब उसने इतने खरीदे हैं। अब श्यामा ने आम भी तो खरीदे हैं, श्यामा ने आम कितने खरीदे हैं, तीन किलोग्राम ढाई सौ ग्राम। अब ये भी देखिए ये किलोग्राम में है और ये ग्राम में है, इसे भी हम क्या करेंगे, एक ही इकाई में बदल लेंगे। मैं ग्राम को किस में बदल दूंगी, किलोग्राम में।
तो अब देखिए इसे किलोग्राम में बदलना है तो तीन किलोग्राम तो ऐसे ही रहेगा, फिर जमा। देखिए जब भी ग्राम से किलोग्राम में बदलते हैं तो हम क्या करते हैं, हज़ार से भाग देते हैं तो हम 250 को हज़ार से भाग दे देंगे, ठीक है। और ये क्या हो गया, अब किलोग्राम में बदल गया। अब देखिए तीन किलोग्राम ऐसे ही रहने देंगे। अब यहाँ देखिए नीचे तीन जीरो है तो ऊपर तीन अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा दाईं तरफ से। तो देखिए ये तीन अंक है, एक दो तीन। अब दाईं ओर से तीन अंकों के बाद दशमलव लगा देंगे, एक दो तीन, दशमलव लगा दिया हमने और यहाँ कुछ नहीं है तो जीरो किलोग्राम, तो जीरो दशमलव दो पाँच जीरो किलोग्राम। अब इन दोनों को जोड़ लेंगे तो देखिए ये तो तीन है और ये किसमें है, दशमलव में है। यहाँ दशमलव के बाद कितने अंक हैं, तीन अंक हैं, तो हम भी तीन के बाद, इस तीन के बाद दशमलव लगा के तीन अंक है तो तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है। जितनी मर्जी जीरो हम लगा सकते हैं, पर यहाँ पे सिर्फ तीन अंक थे तो इसलिए मैंने सिर्फ तीन ही जीरो लगाए हैं। फिर देखिए दशमलव के नीचे दशमलव, ठीक है, दशमलव के दाईं ओर क्या है, दो पाँच जीरो, वो लिख दिया हमने, और इस तरफ क्या है, जीरो, तो ये जीरो। अब इन दोनों को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो देखिए जोड़ेंगे तो जीरो पाँच दो और ये तीन आ जाएगा, तो तीन दशमलव दो पाँच जीरो किलोग्राम आम खरीदे हैं किसने, श्यामा ने। तो श्यामा ने आम खरीदे तीन दशमलव दो पाँच जीरो किलोग्राम। तो श्यामा ने फल खरीदे, ठीक है, हमने यही पता करना था कि श्यामा ने टोटल फल कितने खरीदे हैं। तो कितने फल खरीदे हैं श्यामा ने, हम क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा श्यामा ने कितने फल खरीदे हैं। तो देखिए इन्हें जोड़ लीजिए, इसमें जोड़ेंगे जीरो में जीरो जोड़ा जीरो, यहाँ क्या आ जाएगा पाँच, तीन और दो पाँच, फिर ये दशमलव पाँच और तीन आठ, तो आठ दशमलव पाँच पाँच जीरो किलोग्राम फल जो है श्यामा ने खरीदे हैं टोटल, ठीक है। अब देखिए सरला ने, अब हम करेंगे, अब हम ये निकालेंगे कि सरला ने कितने फल खरीदे हैं। तो तो अब देखिए सरला ने संतरे खरीदे, सरला ने कितने संतरे खरीदे हैं, चार किलोग्राम आठ सौ ग्राम संतरे खरीदे। अब देखिए ये किलोग्राम है और ये ग्राम में है, तो हम इन्हें एक ही इकाई में बदल लेंगे। मैं इस ग्राम को भी किलोग्राम में बदल दूंगी। तो देखिए चार किलोग्राम आठ सौ ग्राम है, ठीक है, ग्राम को भी हम किस में बदलेंगे, किलोग्राम में। ये तो किलोग्राम ही है तो इसे हम ऐसे ही रहने देंगे। जब भी ग्राम से किलोग्राम में बदलते हैं हम क्या करते हैं, हज़ार से भाग कर देते हैं। तो यहाँ जमा आ जाएगा, ठीक है, चार किलोग्राम जमा, फिर आठ सौ को हम किससे भाग दे देंगे, हज़ार से, और ग्राम की जगह अब यहाँ क्या आ जाएगा, किलोग्राम आ जाएगा। तो अब देखिए चार किलोग्राम, ठीक है, जमा, अब नीचे देखिए तीन जीरो है तो ऊपर तीन अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा। तो दशमलव कैसे लगेगा, देखिए आठ सौ दाईं ओर से तीन अंकों के बाद दशमलव लगाना है, एक दो तीन, दशमलव लगाए, यहाँ कुछ नहीं है तो ज़ीरो दशमलव आठ ज़ीरो ज़ीरो किलोग्राम। अब इन दोनों को जोड़ना है तो देखिए चार को भी मैं दशमलव के रूप में लिख लूँगी। तो चार को दशमलव के रूप में लिखने के लिए क्या करेंगे, चार से दाईं ओर, ये देखिए चार है, इसके दाईं ओर दशमलव लगा के हम जितने मर्जी ज़ीरो लिख सकते हैं, पर यहाँ देखिए दशमलव के बाद तीन अंक है तो मैं यहाँ पे भी सिर्फ तीन ज़ीरो लिख लूँगी, ठीक है। अब इसमें देखिए ये जोड़ना है तो दशमलव के नीचे दशमलव, ठीक है, आठ सौ इसी के नीचे लिख लेंगे हम, और यहाँ क्या आएगा, बाईं ओर ज़ीरो आ जाएगा। अब इन्हें जोड़ लेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो आठ दशमलव चार, तो चार दशमलव आठ ज़ीरो ज़ीरो किलोग्राम संतरे किसने खरीदे हैं, सरला ने संतरे खरीदे हैं चार दशमलव आठ ज़ीरो ज़ीरो किलोग्राम। अब देखिए इसके अलावा सरला ने क्या खरीदे हैं, सरला ने केले खरीदे हैं चार किलोग्राम एक सौ पचास ग्राम। अब देखिए ये भी दो अलग इकाइयों में है तो मैं इस ग्राम को किसमें बदल दूंगी, किलोग्राम में बदल दूंगी। तो देखिए चार किलोग्राम डेढ़ सौ ग्राम है। अब डेढ़ सौ ग्राम को भी किलोग्राम में बदलना है तो चार किलोग्राम ऐसे ही रहेगा प्लस, अब जब भी ग्राम से किलोग्राम में बदलते हैं हम क्या करते हैं, हज़ार से भाग देते हैं तो एक सौ पचास को हम किससे भाग दे देंगे, हज़ार से, और यहाँ क्या आ जाएगा किलोग्राम। अब देखिए नीचे तीन जीरो हैं तो ऊपर तीन अंकों के बाद दशमलव लगा देंगे दाईं ओर से, चार किलोग्राम ऐसे ही रहेगा जमा तीन अंकों के बाद दशमलव दाईं ओर से एक दो तीन दशमलव लग गया, ठीक है, और यहाँ क्या आ जाएगा जीरो और ये किलोग्राम। अब देखिए यहाँ चार है, ये बिना दशमलव के और ये दशमलव में, तो हम चार को भी क्या करेंगे दशमलव के रूप में लिख लेंगे, चार दशमलव, ठीक है। तो यहाँ देखिए दशमलव के बाद कितने अंक है, तीन अंक है, तो मैं भी दशमलव के बाद कितनी जीरो लिख लूँगी, तीन जीरो लिख लूँगी। अब इन्हें जोड़ना है तो देखिए दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव के दाईं ओर क्या है, एक एक पाँच जीरो, वो हमने लिख लिया, और बाईं ओर क्या है जीरो, तो लिख लिया। अब इन्हें क्या करना है, जोड़ना है, तो जोड़ लीजिए जीरो पाँच एक दशमलव चार, तो चार दशमलव एक पाँच जीरो किलोग्राम केले खरीदे सरला ने। तो अब देखिए सरला ने कुल फल कितने खरीदे हैं, तो वो पता करने के लिए हम क्या करेंगे, संतरे और केले उसने जितने खरीदे हैं उनको हम जोड़ लेंगे तो हमें पता चल जाएगा उसने फल कितने खरीदे हैं। तो इन्हें जोड़ लीजिए, जोड़ेंगे इन्हें जीरो पाँच आठ में एक जोड़ा नौ दशमलव चार और चार आठ, तो आठ दशमलव नौ पाँच जीरो किलोग्राम फल खरीदे हैं किसने, सरला ने। तो क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया था कि किसने अधिक फल खरीदे हैं, श्यामा ने या सरला ने। देखिए श्यामा ने कितने फल खरीदे हैं, आठ दशमलव पाँच पाँच जीरो, ठीक है, और सरला ने कितने फल खरीदे, आठ दशमलव नौ पाँच जीरो किलोग्राम फल खरीदे हैं। तो अब देखिए दोनों में कौन सा बड़ा है, देखिए कैसे देखेंगे, यहाँ देखिए दशमलव के बाईं ओर क्या है आठ, यहाँ देखिए दशमलव के बाईं ओर क्या है आठ, तो ये दोनों तो सेम सेम है। अब देखिए दशमलव के दाईं ओर कौन सा अंक है, दाईं ओर यहाँ है पाँच और यहाँ दाईं ओर क्या है नौ, तो पाँच बड़ा हुआ या नौ, नौ बड़ा हुआ, तो इसका मतलब ये आठ दशमलव नौ पाँच जीरो बड़ा है किससे, आठ दशमलव पाँच पाँच जीरो से।
तो क्योंकि आठ दशमलव नौ पाँच ज़ीरो बड़ा है, ये बड़े का निशान होता है, बड़ा है आठ दशमलव पाँच पाँच ज़ीरो से तो इसका मतलब किसने अधिक फल खरीदे हैं? सरला ने अधिक फल खरीदे हैं। ये किसके फलों की संख्या है? किसके फलों की मात्रा है ये? सरला के फलों की मात्रा है। तो इसका मतलब सरला ने अधिक फल खरीदे हैं। तो अतः सरला ने अधिक फल खरीदे। तो इस क्वेश्चन में हमें यही बताना था। ये था क्वेश्चन नंबर एट। अब क्वेश्चन नंबर नाइन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए 28 किलोमीटर बयालीस पॉइंट छः किलोमीटर से कितना कम है? तो इस क्वेश्चन में हमें ये पूछा गया है कि ये जो 28 किलोमीटर है, वो बयालीस पॉइंट छः किलोमीटर से कितना कम है? तो एग्जाम्पल देखिए, मान लीजिए मैं कहूँ आपके पास दो पेन है और मेरे पास पाँच पेन है। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपके पास कितने पेन कम हैं, देखिए आपके पास दो पेन है तो मतलब आपके पास कम पेन है, ठीक है। मैं आपसे पूछूँ आपके पास कितने पेन कम है, या ये कहें कि दो पेन पाँच पेन से कितने कम है, तो आप क्या करोगे, ज़्यादा में से कम को घटा दोगे। ज़्यादा कितना है, पाँच, ठीक है, उसमें से आप कम घटा दोगे कितने, दो को आप घटा दोगे तो पाँच में से दो गए कितना आया, तीन। तो इसका मतलब आपके पास तीन पेन कम है, या ये कह लीजिए दो पेन पाँच पेन से कितना कम है, तीन कम है, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में क्या है, 28 किलोमीटर बयालीस पॉइंट छः किलोमीटर से कितना कम है, तो ये पता करने के लिए हम क्या करेंगे, ज़्यादा में से कम को घटा देंगे। ज़्यादा वाला क्या है, बयालीस पॉइंट छः किलोमीटर, ये ज़्यादा है, और 28 किलोमीटर क्या है, कम। तो हम बयालीस पॉइंट छः किलोमीटर में से या बयालीस दशमलव छः किलोमीटर से 28 किलोमीटर घटा देंगे। तो देखिए जितना कम है तो हम क्या करेंगे, ज़्यादा में से कम को घटा देंगे, मतलब जो बड़ा है उसमें से हम छोटे वाले को घटा देंगे। तो बड़ा क्या है, बयालीस दशमलव छः किलोमीटर, ठीक है, उसमें से छोटा क्या है, अट्ठाईस किलोमीटर को हम घटा देंगे। तो देखिए घटाएंगे बयालीस दशमलव छः में से। अब देखिए अट्ठाईस को भी हम दशमलव के रूप में लिख लेंगे। तो जब अट्ठाईस को दशमलव के रूप में लिखेंगे तो देखिए कैसे लिखेंगे, अट्ठाईस, ठीक है, दशमलव अट्ठाईस के दाईं ओर लगेगा, दाईं ओर दशमलव लगाएंगे। देखिए यहाँ दशमलव के बाद हम जितनी मर्जी जीरो लगा सकते हैं, पर यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है तो मैं यहाँ एक ही जीरो लगा लूँगी। तो अट्ठाईस दशमलव जीरो लिख दिया हमने। अब देखिए इसको घटाना है तो दशमलव के नीचे दशमलव, यहाँ जीरो आ जाएगा और यहाँ बाईं ओर अट्ठाईस। अब इन्हें घटा देंगे। तो देखिए घटा लीजिए, छः, दो में से तो आठ जाता नहीं है तो यहाँ से उधार लेंगे तो क्या होगा, बारह, बारह में से आठ गए चार, और ये दशमलव भी लिख लेंगे, ठीक है, बारह में से आठ गए चार, यहाँ क्या रह जाएगा तीन, तीन में से दो गए एक, जो चौदह दशमलव छः आया। तो इसका मतलब आंसर क्या है, चौदह दशमलव छः किलोमीटर। तो कि जो 28 किलोमीटर बयालीस दशमलव छः किलोमीटर से कितना कम है, चौदह दशमलव छः किलोमीटर कम है। तो आज हमने एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन सॉल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.